Hello dear students, आप हमने जो topic सुरू कर रख रख था हमो प्रोजेक्टरी नोशन शुरू किया था और प्रोजेक्टरी नोशन मैंने बोला था आप लोगों को प्रोजेक्टरी नोशन इज एज़यंपल टू डाइमेंशन नोशन अग्णा मोशन अंडर जावेटी तो मैंने क्या था प्रोजेक्टरी मोशन मैंने इसमें तीन चीजे फाइंड आउट कि थी बच्छो एक तो मैंने टाइम अफ़ाइट निकाल दिया था तू यू साइन थीटा बाई जी आया था या तू यू वाई अफूं जी या इसको तू यू पर्पेंडिक्लोर बाई जी यह मैं आप लोगों को समने निकाल दिया था दूसरा मैंने बिटा मैक्सिमु भोरी चैनल रहिस को भी निकाला था याद किजी यू स्के साइन तू थीटा साइन थीटा कोस थीटा ये साइन थीटा और ये यू स्केर वाई जी बच्चो तो यू को अलग अलग लिखू मैं तो एक बार यू को यू को यू को यू स्केर लिख सकता हूं एक बार यू को यू स्केर लिख सकता हूं तो रिंज का सेकेंड एक्विशन आगे है क्या Ucosθ, Usinθ, divided by G, यह बच्चो Ux होता है, 2Ux Uy by G, यह U parallel गी दिख सकते हैं, आपलो, U parallel, U perpendicular by G, parallel means Ucosθ, perpendicular means Usinθ, यह मैंने निकाल दिया था, एक maximum height और निकाल के दिखा देता हूं, शयर निकाल दिती है वो भी अमने, बचो, maximum यहां से यहां तका time of descent T है, यहां से यहां तका time of descent T है, तो total time of flight कितना आएगा? T plus T, total time of flight T, तो time of descent यह time of descent total time of flight का क्या आगया? अब फागया? तो माइन में रखने लाइक बात है बचो, highest point की उपर, acceleration और velocity के अंदर, जो angle होता है, 90 degree होता है, बहुत important point है और हर point की उपर, doing whole project का emotion, हर point की उपर, velocity का horizontal component कभी भी change नहीं होगा और जब यहां से हम highest point की उपर जाएंगे, तो vertical component का मोता जाएगा? और highest point की उपर, जो vertical component होता है, velocity का, वो zero होता है बट जब आप उपर से नीचे आएंगे, तो vertical component क्या होगा? इंक्रीज होगा, due to gravity, right? तो बच्चो यह हमें निकाल दिया था, एक height और निकाल के दिखाई था, देखो आप बच्चो, equation of motion, दो equation of motion यूज़ करके आप height निकाल सकते हैं एक तो v square minus u square is equal to 2as, एक s is equal to ut plus half it, इसके दोनों से किसी भी equation को यूज़ करके निकाल सकता है, height कितने time निकी इनकी उसमें? 0,60, और time of society कितना है? t by 2, time of society कितना है? t by 2, तो बच्चो अगर हमें height निकालना है, अगर मेरे बच्चो height निकालना है, तो ये equation लगा सकता हूँ क v square minus u square is equal to 2as, अब v, y में height, vy square, u y square, 2, a y, s, h होगा है, हाइस component, इस point to per vertical component 0 होगा, तो vy क्या इक पर आप लोग बोलो, vy 0, u y कितना है? u sin theta का square, u square sin square theta, 2 a y के value minus z, into h, तो h को आगे, बच्चो, minus कैंसे लोग होगा, u square sin square theta by 2g, बच्चो, ये height निकालना होगा है, अब height कितना आगे, h is equal to u square sin square theta by 2g, बच्चो, ये basic formulas है, projectile motion, जब angular projection है, जब theta horizontal के साथ angle बना है, तो आप क्या में specific सकता होगा, u y का square, क्योंकि u sin theta u y होता है, upon 2g, या ऐसे भी लिख सकता है, u perpendicular square by 2g, बच्चो, तीनी क्विशाज है, जो आपको mind में feed होनी चीए, आप लोगो, time of life, 2 u sin theta by g, 2 u y by g, 2 u perpendicular by g, range निकालना है, 2 u x u y by g, u square sin 2 theta by g, और height अगर आपको निकालना है, u square sin square theta by 2g, एक बच्चो, equation of presently और याद कीजिए आदो, याद होगा आपको, क्या है था, x tan theta, minus g x square by 2 u square cos square theta, यह भी बहुत important equation है, इसको हम range की form भी निकाल पाएंगे, अगर आपको range का formula याद है, तो, इसको range की form में होता है, x tan theta into 1 minus x by r, वो हमें मैं करके दिखा हम आप लोगो, clear? आगे चलता हूं, देखो आप लोग में, अगर मैं आपको ये बोलना हूं, ये formula हमने निकाल लिए बैचो, ये हमने लास लेक्च्चर में भी निकाले थे, आप देखो मैं आगे निकालता हूं इसको, equation of present पर हमने ये निकाला था, x tan theta minus g x square by 2 u square cos square theta, अचो थोड़ा सा इसको competition point of view से इस result को change करते है, ये equation of parabola होता है, हम इसको change करणा चाहते है, range की form में, range क्या पड़ा है, आपको जाती ही, u square sin 2 theta by g तो बच्चो क्यों ना मैं इसको range की form में convert करना चाहरा हूं, मैं यहां से x tan theta कोमल लूँगा आप लोग देखे, क्या हैगा, y is equal to x tan theta कोमल आगे, 1 minus g x बाहरा आगे, अब tan theta नहीं है तो divide कर दो, 2 u square cos square theta into 10 theta, 10 theta को क्या लिग दो मैं, sin theta by cos theta, धान से देखेंगे बच्चों, x tan theta यहां से कोमल लिया, 1 minus g x, x कोमल आगे, 10 theta नहीं है तो divide करती है, 10 theta को में देख ब्रेक कर दिया, sin theta by cos theta, अब चो cos theta से cos theta ही cancel होगे, तो कितना बच्चों अब बच्चों, y, x tan theta into 1 minus g x divided by 2, अब देखो, u square 2 sin theta cos theta, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, u square sin 2 theta, clear हुआ? 2 cos theta sin theta, sin 2 theta होता है, यह u square है, जै किस बुट की है, अब आप यार कीजिए, u square sin 2 theta by g यह रहा, तो मैं इसको 1 by यार देख सकता हूं, क्या? ध्यान से देखेंगे, u square sin 2 theta by g, जी बच्चों, इस वाल लिख में, तो क्या है? y is equal to x, y is equal to x tan theta into 1 minus x by r, बच्चों में question करवाँगों, आप लोगों, जिसमें यह formula use होगा, range की form equation of trajectory क्या होता है? x tan theta into 1 minus x by r, हम इसको एक और भी change कर सकते थे, 10 square में भी कैसे है? देखो, 1 by cos square को आप लोगों क्या लिख सेप्टे हो? secant square, और secant square क्या होता है? 1 plus 10 square को हम एक और equation बना सकते हैं, but competition of point of view से यह formula important है, range की form equation of trajectory क्या होता है? x tan theta into 1 minus x by r, आज जो मैं भी आपको discuss करूँगा, मैं चाहता हूँ कि मैं आपको आपको आज velocity of projectile लिखा लोगो at any instant of time. किसी भी time सुपर अगर हम से यह पूछा जाए, what is the velocity of projectile at any instant of time? then how we calculate the velocity of projectile at any instant of time? पूछो किसी भी time पे फिर आप coordinate निकालना से खाएंगे आपको न, देखो आप लोगो. क्या निकालना मेरे को? velocity of projectile. अब हम velocity को निकालना सिखाते हैं आपको. कि इस पूरे path में किसी भी point of velocity पूछले, highest point में इस फिरफ horizontal component होगा. बच्चो, during whole projectile motion, horizontal component velocity का कभी भी change नहीं होगा. क्योंकि there is no accelerating force in a horizontal direction. accelerating force vertical में है, क्योंकि body पर एक gravity हर point इक पर downward लगेगा. ये पता है आपको. और highest point में में याद रखेंगे, velocity और acceleration mutually perpendicular to each other. और ये component इस पर depend नहीं करगा और ये वाला component इस पर depend नहीं करेगा. बच्चो, जब भी हमारे पास parabolic बात है, circular motion है, तो उस point पर tangent रोगीजिए. इस point पर ये tangent रोग किया, मैंने V इसकी velocity हो गया. राइट बच्चो, इसके बाद मैं क्या करूँ? बच्चो, हम velocity और प्रोजेक्टर ये लिका लेंगे at any instant of time. मैंने का, इस point पर velocity निकालने है, जिस भी point पर आपको velocity को find out करना है, उस point पर tangent हो कीजिए. तो बच्चो, ये इसका horizontal component होगे, Vx, ये इसका vertical component होगे, Vy. जैसे मैं बना दो अलग से, और ये angle आमने माल लिया, alpha या beta जो भी आप consider करें. इस point P पर velocity निकालने है, right? मैं यहाँ पर बना की रिखालने हो. बैटे, ये V है, ये Vx है, और ये वाला component Vy है. और इस point के उपर, ये V diagonal है. डारेक्शन होले इस गिवन भाई, टैंजेंट. वो देखे, डारेक्शन है. अब कुछ नहीं करना. एक Vx है, एक Vy, Vy का magnitude क्या होगा? Vx square प्लस Vy square अंडरदा हो. मतला, अब Vy को कैसे लिख सिर्था हो? वेक्टर फोम में? बढ़ी, Vx I cap प्लस Vy G. और magnitude क्या होगा V का? Vx square प्लस Vy square बच्चों, अंडरदा रूट. बच्चों, equation motion है, uniform accelerated motion है. तो हम क्या करें? velocity निकाल लेते हैं. Vy is equal to Vy plus T होता है. Vx क्या होता है? Ux plus Axt. अब देखो, मैं शुरू से आपको इक बात बताना चाहरा हूँ, कि there is no accelerating force in a horizontal direction. Ax 0 होगा और Ux हर जगे क्या रहेगा? U coast theta. तो देखो, बच्चों, यहां से Vx नेकल गया. Y, Ax तो 0 है अपना. तो बच्चों, Vx तो Ux ही रहेगा. मैंने आपको शुरू में भी बोला था. horizontal direction में acceleration, G, और velocity सेम रहेगा. अब vertical की बात करते हैं. Vy, Uy, plus, बोलिया प्लो, Ayt. Uy क्या है? Q sin theta. यह लिजे बच्चों. Q sin theta. अब Ay, G हर point भी कहां लगेगा, vertically down गो रहेगा. तो बच्चों, minus Z into T. अब आप बता ही, आपको समझ में आएगी नहीं है. Vx square plus Vy square under the net. You solve it. बच्चों, करके देखते हैं. Vx square, U square, cos square, Vy square, a minus b ka whole square क्या होता है? A square plus B square minus 2ab. तो करें सो. दिसका square plus U square sin square theta plus G square T square minus 2ab बच्चों. 2U, G, T, sin theta. और whole under the net. अब आप देखो, इन्हें में सी U square common आता है. तो sin square theta plus 4 square theta, जब बन हो गया है. तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, पूरी ट्रम को? इसको रिरेस करूँ. और यह क्या आगया है? U square. प्लस क्या है? G square T square. आगे क्या है? minus 2U GT sin theta. minus 2U GT sin theta. बच्चों, यह velocity है. किसी भी time T पे. किसी भी time T पे velocity. U square पता है आपको? G square T इसको किस time पे निकाल जाए है? 2U GT किस एंगल से गोड़ी को प्रोजेक्ट किया है? पर जो अच्छा question होता है, वो हमेशा direction के उपर आता है. राइट? वो कहीगा किस point के उपर इसका original उसका original component बराबर होगे? जैसे यह और यह component का बराबर होगे? ऐस तरीके से question आता है. क्यों यह horizontal component कभी change होगा ही नहीं. याद रखें. वो कहीगा किस frame पे इस point के उपर? क्या बोला मैंने? यह और यह component बराबर होगे? अब बराबर रखेंगे क्योंकि change होता ही नहीं. ठीक है? बट यह क्या होगा? यू को स्थिटा, राइट नहीं? अब देखो इसको उपर में बता रहो जो चीज़ बता उसको द्हान से सुनना आप जो. अब direction निकालना करेंग and theta is the angle make with the positive direction of x axis that is beta. तो 10 beta क्या होगा? 10 beta क्या होगा बच्छो? Vy by Vx. Vy by Vx बच्छो? Vy आपके पास है. देखो यह रहो. क्या आएगा? 10 beta is equal to Vy के बेदू बोलेंगे? U sin theta minus zt divided by u cos theta. तो बच्छो? सिंपल है यह तो कर लेंगे आप लोग सोल. U c u cancel होगा? 10 theta minus zt by u cos theta. यह बच्छो हमने velocity निकाल दिया. आप से आगे क्या पूच सकता है? वो कहेगा इस point में coordinate निकाल लिए. इस point के पर height निकाल लिए. पूरा topic ही angular projection ने प्रोजेक्टेल पढ़ा देंगे आप लोगों को. Next में क्या करना होगा? क्या करना होगा? देखेंगे आप लोगों त्यांसे. इससे पहले एक और चीज़ बताते हैं बच्छो ने. हमारा horizontal range maximum कब होता है? हमारा range हमने find out किया था. r is equal to u square sin 2 theta y g. यह हम लोगों ने find out किया था. याद होगा आप लोगों को. अब यह देखो r maximum का होगा? जब हमारे पास sin 2 theta maximum हो. साइन 2 theta maximum कब होगा? जब 2 theta maximum हो. और sin theta की बाइव प्लस वन होता है maximum? तो 2 theta 90 degree होना चाहिए. अगर हम किसी बोड़ी को 45 degree से फिके, तो वो maximum horizontal range, maximum horizontal distance कवर करेगा. And how much maximum range कितना होगा? बेटा, theta की बेली 45 रखेंगे. तो r max का formula याद होना चाहिए u square by g. पहला question, पहला point जो आपको याद रखना है. अगर हम किसी दो बोड़ी हैं, अलग-अलग angle से फिकेंगे, तो horizontal range कब बराबर होगी? अब यह concept पढ़ाना है आपको. एक को 30, दूसरे को 60 दोनों के horizontal range बराबर आएगे. वो अब discuss करेंगे. तो range clear होगे, maximum range कितना होता है? u square by g. clear? अब देखो आपको, इसी के ऊपर range के ऊपर देखेंगे आप. इसको continue करते है range को. यह कहता है four two angle of projection. किन दो angle of projection के लिए, जो horizontal range होगी, वो बराबर होगी. बच्चो एक और बात पता जो भी बोडी आप थो कर रहे हो. range होगा, time of flight होगा, height होगा. यह मास पर डिपेंड नहीं करेगी. देखो. किसी भी ट्रम के लिए, मास नहीं करेगी. दो बोडी का मास अलग अलग है, angle of projection सेम है. तो उसका horizontal range, उसका maximum height क्या होगा? सेम होगा. ऐससे है? क्या है? u square sin square theta by 2 g. तो मास पर डिपेंड ही नहीं करेगी. u सेम होना चाहिए, theta सेम होना चाहिए. तो height क्या होगा? सेम होगा. time of flight क्या होगा? सेम होगा. अब हम आपको निकालना सिखा रहे है. 42 angle of projection. किन 2 angle of projection के लिए, जो horizontal range है, वो बराबर होती है. यह चीज़ हम लोग. 42 angle of projection है, horizontal range है. 1 is theta and 90 minus theta. देखो आपनो, maximum range हमें पता लग गया. जैसे 1 angle theta है. देखो, total angle कितना हो सकता है? 2 dimensional motion, total कितना होगा? 90 होगा? हमने माल लिया, जब हमने body को theta angle से थोखिया. तो उसका horizontal range था, वो r1 था. तो r1 कितना हो गया? u square sin 2 theta. theta 1 को theta माल लिया, by u square sin 2 theta. y g बचो. अब मैंने कहा, second जो angle है, वो मैंने क्या consider कि theta 2 को? 90 minus theta. अब जो range है, क्यों टोटल सम क्या हो सकता है? 92 dimensional motion अपना? एक बार बच्चो, इसको theta माल लो. एक बार हमने इसको theta माल लिया, यह क्या बचेगा? 90 minus theta. तो बच्चो, अगर मैं value put करूं, उस range को r2 माल लो, मैं u square sin 2 theta कितना हो गया? 90 minus theta. तो बच्चो, u square sin 180 minus 2 theta. आप लोगों ने पढ़ा है, बता है, sin, second quadrant में sin कैसा होता है? r, sin, second quadrant में sin कैसा होता है? positive. और sin 180 पे change है? नहीं होता. किस पे change होता है? 90 और 270 पे. तो sin 180 में इस theta क्या होता है? sin theta और positive होगा second quadrant में sin. तो r2 कितना आ गया? u square sin 2 theta by g. एक बार मैं आप लोगों बोल दूँ कि मैंने इसके साथ u, speed shift theta एंगल बना के body को थो किया, right? एक बार हमने ये वाला इंगल माले, total sum क्या हो सकता है? कितना हो सकता है? 90 तो अगर हम एक body को 30 डिग्री से फेकें, जैसे मैं ये बोलता हूँ कि अगर ये 30 से body को फेका तो body यहां पे पहुंचा है, बट अगर body को second दिखें, कितने अगर पे? 90 माइस दिखा, अगर मैं 60 से जैसे उस body को फेक हूँ, तो उन दोनों की जो रेंज है, वो क्या होगी? से एक को 30 से, और एक को किसे फ्रोगिया बच्छो? 6 डिग्री से, क्योगी theta और 90 माइनटी माइनस theta, या आप ये भी बोल सकते है, 45 प्लस theta, theta बन, और theta को क्या हो सकता है? 45 माइनस theta, दोनों का sum कितना होगा बच्छो, maximum 90. अगर two angle of projection having same horizontally, अगर first clue हमने, for a given value of you, कोई भी given value of you लिया हमने, अगर पहले को 15 डिग्री से फेक हो, दूसरे को मैं 75 डिग्री से फेक होगा, time of flight अलग हो सकता है, height अलग हो सकती है, but horizontal range का होगी? बराबर होगी. तो two angle of projection के लिए horizontal range का होगी? बराबर ह 30 है तो दूसरा 60 होगा, एक 20 है तो दूसरा किसे फेक हो, range बराबर आए, 70 degree. This is about horizontal range. अब बच्छो मैं एक और चीज समझाना चाहरा हूँ, अगर आप लोगों से को ये पूछे कि इस point के उपर coordinates निकालने हैं आपको, मतलब मेरी position क्या थी? मैं कि आहां पर था इस plane के अंद coordinate हो गया ये बाला और ये बाला ये बाला ये coordinate हो गया, तो आपको coordinate कैसे निकालने है, ठीक है? अब देखो, और एक और बात बताता हूँ, चलो, अगर theta और 90 minus theta है, तो time of flight निकाल सकते हैं, और range और time of flight में क्या relation होता है? एक और important point, जब एक को theta से throw किया, दूसरे को 90 minus theta, then what is the relation between time of flight and horizontal range, time of flight तो अलगे लगा होगा, बट रेंज तो बराबर होगा, अब relation drive करके दिखाते हैं, आप लोगो होगा, जब एक और थीटा, दूसरी और गोडी का angle देखना है, 90 minus theta, बच्छो, time of flight का formula बताएं पहले, 2u sin theta by g, u constant है, एक और थीटा से throw किया, तो time of flight कितना हमा sin theta by g, दूसरा, 90 minus theta, तो उसका time of flight अलगा है, बट यू constant है, 2u sin 90 minus theta by g, तो क्या आगे अगे T2, sin 90 minus theta, first quadrant में sin positive होता है, sin cos convert होता है, 90 और 270 में, करो, 2u cos theta by g, यह equation 1 find out किया, बच्छो, यह 2 को find out किया, अब मैं range के साथ relation निखालना है, तो range का formula you all know, r क्या होता है, u square sin 2 theta by g, अब range इन दोनों से कैसे निखाल सकता है, बच्छो, इंको multiply कीजिए देखना, question का answer आएगा, t1 multiplied by t2, क्या हैगा, 2u sin theta by g into 2u cos theta by g, अब आप देखेंगे, u square, देखो 2, 4, u square, sin theta, cos theta by g square, अब मैं range बनाना है, तो देखो u square तो आगया, sin 2 theta, यह आगया देखो, 2 sin theta by g square, तो मैं क्या इसको ऐसे लिख दूँ, आपनों ध्यान से देखेंगे, t1 into t2 is equal to 2 sin theta cos theta, 2r by g, आप चेक करेंगे, सही यह गलब दिखेंगे, 2, हमने भाहर लिया बचो, t1 into t2, 2 अलब लिया, 2 sin theta cos theta क्या बन गया, sin 2 theta, u square sin 2 theta by g square है, तो 1 g अलब कर दिया, 2 r by g, हमेशा ध्यान रखेंगे, time of flight और horizontal lens में क्या रिलेक्शन होता है, theta और 9 minus theta बे, t1 into t2 is equal to 2 r by g, अब हम कोडिनेट निकालेंगे, next lecture में, इस lecture को ध्यान से पढ़ना है आप लोग हो, और इसको और questions solve करने है, right, thank you बच्छो, बच्छो